अस्सलाम वालेकुम, ईटा वाले और एन एम डी कैट वाले सुन लें। आज का टॉपिक आपके लिए बहुत अहम है क्योंकि इसमें हम वो एम सी क्यूज डिस्कस कर रहे हैं जो बहुत अक्सर जो है वो कंफर्म एम सी क्यूज जिसको हम कहते हैं वो आते रहते हैं। सो आज हम पढ़ेंगे rules assigning for oxidation and reduction, but only for oxidation. Reduction इसलिए हम इसको नहीं कहते हैं क्योंकि इनको हम पॉजिटिव नेगेटिव ले लें तो ऑलरेडी हमें पता चल चुका है कि ये ऑक्सीडेशन ही है। तो अगर ऑक्सीडेशन नेगेटिव में है तो जाहिर सी बात है रिड्यूस हो गया है, और अगर ऑक्सीडेशन इन पॉजिटिव है तो इसका मतलब ये है कि वो ऑक्सीडाइज हो गया है। सो, आज जो है मेरे पास बुक इधर है क्योंकि मैं ये चाहता हूँ कि step wise one by one में आपको पढ़ा सकूँ, इजीली आपको एक्सप्लेन कर सकूँ। तो पहले पर यह है कि oxidation number of a free free element at every stage, rules for oxidation, rules for, या आप Oxidation Number भी कह सकते हैं, और ऑक्सीडेशन असाइनिंग Oxidation Number. अच्छा, पहला नंबर ये है कि जो फ्री एलिमेंट्स होते हैं, फ्री एलिमेंट्स वो हमेशा क्या होंगे, इनका oxidation number, free elements oxidation number zero होगा। तो अब ये इसका क्या मतलब है, मैं आपको शॉर्ट लिखता हूँ, फिर बुक से आप इसको रीड कर लें। Oxidation number will be equal to zero. अब इसका मतलब ये है कि अगर मैं सोडियम को ले लूँ, पहले मैं आपको सॉरी ऑक्सीडेशन का मतलब समझाता हूँ कि ऑक्सीडेशन क्या होता है। Oxidation is actually apparent charge present on any metals और एलिमेंट्स। अपरेंटली जो चार्ज किसी मेटल के ऊपर आ जाता है, चाहे वो पॉजिटिव हो या नेगेटिव हो, इसको हम ऑक्सीडेशन कहते हैं। लेट्स सपोज अगर ये मेरे पास सोडियम क्लोराइड है, अगर इसको आप देख रहे होते हैं, इसको मैंने स्प्लिट किया in the form of solution, अगर मैं इनको सोल्यूशन के अंदर डाल देता हूँ तो ये क्या होगा, ये होगा पॉजिटिव चार्ज में और ये होगा नेगेटिव चार्ज में। देखिए अपेरेंटली इसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज आया है और अपेरेंटली इसके ऊपर नेगेटिव चार्ज आया है, तो मैं कहूँगा इसका Oxidation Number -1 है और इसका Oxidation Number +1 है, यानी इसने इलेक्ट्रॉन को गेन किया, इसने लॉस किया, तो माइनस में हम इस चीज़ को लेते हैं जिन्होंने नुकसान किया होता है, तो Oxidation Number का माइनस में होना ये एक किस्म का आप रिडक्शन भी बोल सकते हैं। अच्छा, तो ये आपके पास हो गया। तो आपने ये भी क्वेश्चन करना है कि हमें तो चलो इधर पता चल गया है कि ये आपने आयोनिक सब्सटेंस लिखा तो उसके ऊपर चार्जेस है अगर सोल्यूशन के फॉर्म में डाल दे, लेकिन वो सब्सटेंस जो आयोनिक है ही नहीं तो उस पर कौन सा चार्ज होगा, ये भी आपको मैं क्लियर कर देता हूँ। पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि एक रूल हमारे पास ये भी है कि मॉलिक्यूलर फॉर्म में Oxidation Number 0 होता है, यानी फ्री स्टेट में या मॉलिक्यूलर फॉर्म में Oxidation Number किसी भी फुल मॉलिक्यूल के वो sum of all the algebraic expression will be equal to zero. ये भी मैं फिर एक्सप्लेन नहीं करूंगा क्योंकि आपको इधर से पता चल गया। Sum of all the algebraic expression will be equal to zero, तो इसका ये मतलब है कि इन दोनों ये पॉजिटिव वन ये नेगेटिव वन है, तो इसलिए अपना इन्होंने अपने चार्ज को अपरेंट चार्ज को जीरो बनाया है, तो इसलिए इसका Oxidation Number 0 है। और फ्री स्टेट में भी वो जीरो होता है, वो मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ। चलो इसको आपने क्लियर किया कि आयोनिक कैटेगरीज में हमने इसको इसलिए वन और माइनस और प्लस लेते हैं क्योंकि इसने इलेक्ट्रॉन लॉस और गेन किया होता है, अपरेंट चार्ज आया होता है। चलो ठीक है, ये आपको क्लियर हो गया। नेक्स्ट में हम देखते हैं, लेट्स सपोज अगर आप वाटर के अंदर देखते हैं तो वाटर के अंदर भी इसी तरह ही कुछ होता, होता है। देखिए इसके, अ, ऑक्सीजन के ऊपर जो चार्ज आता है वो नेगेटिव और इसके ऊपर जो चार्ज आता है वो पॉजिटिव आता है। तो देखिए मैंने आपको कह दिया कि जब भी कोई भी जो चार्ज आता है हम उसको Oxidation Number कहते हैं। और ये चार्ज क्यों आता है? क्योंकि जब electronegativity डिफरेंस ज़्यादा होता है तो इलेक्ट्रॉन को क्या कर लेते हैं, इलेक्ट्रॉन को एक एलिमेंट अपनी तरफ खींच लेते हैं, इसलिए इसके ऊपर चार्ज आ जाता है। तो अब इसके ऊपर भी पॉजिटिव चार्ज आए तो हम ये कह सकते हैं कि देखिए यहाँ पर hydrogen की जो चार्ज है वो +1 है और यहाँ पर hydrogen का जो चार्ज है वो +1 है, तो oxygen के ऊपर +1 +1 तो +2 हो गया, oxygen के ऊपर -2 होना चाहिए। तो ये अपरेंटली जो चार्ज अवेलेबल हो जाते हैं हम इसको क्या कहते हैं, ऑक्सीडेशन स्टेट कहते हैं, चाहे वो नेगेटिव में हो या फिर पॉजिटिव में हो। तो होप सो आपको ऑक्सीडेशन का पता चल गया। अब रूल्स को पढ़ते हैं one by one and step by step. अच्छा जी, तो हमने लिखा है कि फ्री एलिमेंट जितने भी होते हैं वो जीरो होते हैं। तो मैंने आपको कह दिया कि चार्ज नहीं है तो जाहिर सी बात है जीरो ही है। देखो अगर सोडियम के ऊपर कोई चार्ज नहीं है तो ये क्या होगा, इसका Oxidation Number 0 होगा। अगर क्लोरीन के ऊपर कोई चार्ज नहीं है तो इसका Oxidation Number 0 होगा, क्योंकि अपरेंटली चार्ज आ जाए तो Oxidation Number होगा। तो नंबर फर्स्ट आपने इसको क्लियर किया कि Oxidation Number will be 0 in any free state, यानी कोई भी एलिमेंट अगर फ्री स्टेट में होता है तो वो Oxidation Number इसका 0 होता है। नंबर फर्स्ट ये हो गया। नंबर सेकंड में ये है, hydrogen की बात करते हैं आई थिंक सो। तो, अ, सेकंड में Oxidation Number ऑफ hydrogen, यानी hydrogen का जो Oxidation Number होता है ये दो डिफरेंट होते हैं। In case of metal hydride, metal hydride के साथ जो है इनका Oxidation Number -1 में होगा, और in case of non metal इनका +1 होगा। नॉन मेटल के साथ क्या होगा, नॉन मेटल इसके साथ +1 होगा। अब इसको जरा क्लियर करते हैं कि ये क्या कह रहे हैं। देखिए लेट्स सपोज अगर हम सोडियम के साथ hydrogen को मिला लेंगे तो hydrogen अगर आपने पीरियाडिक टेबल के देखा है तो जब आप टॉप टू बॉटम आते हैं इलेक्ट्रोपॉजिटिविटी इंक्रीज होती है, electronegativity डिक्रीज होती है। And when you move from the bottom to top side so the electronegativity increase. In this case sodium की electronegativity ज़्यादा है as compare to the hydro, uh, natrium, I mean sodium. तो यहाँ पर क्या करेगा, ये सोडियम के इलेक्ट्रॉन अपनी तरफ ये अट्रैक्ट कर लेगा। इस पर कौन सा चार्ज आएगा जब इसने इलेक्ट्रॉन को अट्रैक्ट किया है, आप डायरेक्टली बोलेंगे -1। तो metal hydride में इसका इसका Oxidation Number in apparent charge क्या होगा, -1 होगा। लेकिन अगर ये किसी और चीज़ के साथ रिएक्शन कर लेता है जैसे कि HCl के केस में, तो chlorine is more negative than the hydrogen, तो ये क्या करेगा, इसका इलेक्ट्रॉन अपनी तरफ खींच लेगा, तो इस पर पॉजिटिव चार्ज आएगा, क्लोरीन पर नेगेटिव चार्ज आएगा। तो ये होगा हमारे पास क्या, sodium hydride and, uh, uh, hydrochloric acid के केस में इनका +1 एंड -1 में कैसे चार्ज होता है, कैसे इनका Oxidation Number होता है, तो ये भी आप लोगों ने क्लियर किया। अच्छा, फिर हमारे पास क्या है, oxygen की बात कर रहे हैं। तो oxygen में ऑक्सीडेशन स्टेट थोड़ा सा चेंज होता है oxygen. अब देखिए याद रखिए oxygen जब एलिमेंट के साथ बॉन्ड बनाते हैं विदाउट peroxide तो ये क्या कर लेते हैं, इसका -2 चार्ज होता है। यानी इन केस ऑफ एलिमेंट के साथ जब ये बॉन्ड बना देते हैं लेकिन ये peroxide ना हो तो ये क्या करता है, ये -2 चार्ज इस पर आता है। और अगर peroxide की केस हो तो फिर क्या होता है कि फिर इसके ऊपर Oxidation State -1 होता है। अब peroxide और जनरल ऑक्साइड में क्या फर्क है, देखिए सिंपल से मैं आपको बता देता हूँ। H2O की केस ले लें, H2O H2O के ऊपर क्या होता है, पॉजिटिव वन और पॉजिटिव वन का चार्ज आता है। इसी तरह जो है यहाँ पर माइनस टू का चार्ज आता है। कैसे मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ, ये लेट्स सपोज अगर यहाँ पर हमारे पास hydrogen है और ये भी hydrogen है तो ये माइनस टू चार्जेस के ऊपर जरूर आएगा। क्यों? क्योंकि hydrogen ने अपना एक इलेक्ट्रॉन इसकी तरफ जो है वो शेयर किया होता है और यहाँ से दूसरे hydrogen में, तो दो पॉजिटिव चार्जेस इसकी तरफ शेयर हुए होते हैं, यानी इनकी electronegativity की वजह से खींचे गए होते हैं। तो जाहिर सी बात है दो इलेक्ट्रॉन है तो इसके ऊपर अपरेंटली माइनस टू चार्ज आएगा। आई होप आपने क्लियर किए। यहाँ पर जो है पॉजिटिव वन पॉजिटिव वन क्योंकि hydrogen के केस में हमने पढ़ा है। अब वो क्या होता है कि ये तो चलो हो गया हमारे पास, लेकिन O2, H2O2 के केस में क्या होता है, H2O2 के केस में ये होता है कि जो hydrogen इसके साथ oxygen के साथ बॉन्ड बना लेता है, एक hydrogen एक oxygen को इलेक्ट्रॉन लॉस कर लेते हैं और दूसरा hydrogen दूसरे oxygen को इलेक्ट्रॉन लॉस कर लेते हैं। तो इसलिए इनके ऊपर भी माइनस वन चार्ज आता है और इनके ऊपर भी माइनस वन चार्ज आता है। तो इसी केस में क्या होता है कि hydrogen के ऊपर माइनस वन माइनस वन, यानी इन केस ऑफ peroxide, यानी हर एक hydrogen के, के लिए एक oxygen है, तो इसलिए हम इसको कहते हैं पर hydrogen peroxide, तो इसलिए हम कहते हैं peroxide. तो peroxide के केस में oxygen का जो electronegativity, सॉरी जो अपरेंट चार्ज है वो माइनस वन है, और जो ऑक्साइड के केस में है तो उसके ऊपर जो है वो पॉजिटिव माइनस टू चार्ज आता है। तो होप सो आप लोगों ने oxygen को भी ही क्लियर किया है। अब मैं इस बोर्ड को थोड़ा सा रफ कर लेता हूँ, फिर मैं आपको आगे बता देता हूँ नेक्स्ट स्टेप। अच्छा जी, तो हमारे पास नेक्स्ट स्टेप क्या है, मेरे पास बुक इसलिए मौजूद है कि आप बुक के साथ हिसाब से ही पढ़ लिया करें। अच्छा, elements of the periodic table को अगर आप देखते हैं, एलिमेंट्स ऑफ पीरियोडिक टेबल, इसमें यह होता है पीरियोडिक टेबल का, और जो एलिमेंट्स ग्रुप्स के शक्ल में डिवाइड होते हैं, ग्रुप वन टू एंड थ्री, इसके ऊपर जो चार्ज आएगा, यानी ये जिस जब रिएक्शन करता है इसके ऊपर सिर्फ hydrogen को एक्सेप्ट करने के बाद, क्योंकि ये अक्सर एमसीक्यूज में आता है कि hydrogen माइनस वन बनाएगा जरूर। अच्छा, तो a group of one two and three except hydrogen, वो क्या कर लेते हैं, वो plus one plus two and plus three charges इसके ऊपर आएंगे किसी भी रिएक्शन के दौरान, hydrogen पे एक्सेप्ट में ले लें। और group number six seven sorry five six seven, ये जो ग्रुप होते हैं इसके ऊपर क्या होगा, चार्जेस आएगा तो माइनस फाइव की minus three minus two and minus seven minus one sorry. अब ये ना कि ये कंफ्यूजन मैं ज़रा क्लियर कर देता हूँ। हमने ये पढ़ा है कि ऑक्टेट एंड डबल रूल होते हैं। ऑक्टेट रूल में क्या होता है कि ऑक्टेट में कोई भी एलिमेंट जो होते हैं वो अपने एट इलेक्ट्रॉन को कंप्लीट करते हैं, और डबल रूल में हम ये पढ़ा है कि कोई भी एलिमेंट अपने दो इलेक्ट्रॉन को आउटरमोस्ट शेल में कंप्लीट करना चाहते हैं। तो इसलिए ये ग्रुप जो एक इलेक्ट्रॉन को लॉस करेगा तो ये ऑक्टेट रूल गेन करेगा या डबल रूल गेन करेगा। ये जब दो इलेक्ट्रॉन को लॉस करेगा तो इनके साथ ये होगा, ये अगर तीन इलेक्ट्रॉन को लॉस करेगा तो इनके साथ ये होगा। इसलिए इनके ऊपर इलेक्ट्रॉन जब लॉस करते हैं तो चार्ज आता है, तो इसलिए हम कहते हैं कि positive one, positive two and positive three charge आएगा। अब इन ग्रुप के जो इलेक्ट्रॉन जो होते हैं इनके आउटरमोस्ट शेल में फाइव इलेक्ट्रॉन है तो थ्री गेन करेंगे तो ऑक्टेट रूल कंप्लीट होगा, तो तीन गेन किए तो oxidation number माइनस थ्री हो जाएगा, टू गेन किए तो oxidation number माइनस टू होगा, क्योंकि माइनस का मतलब ये होता है कि रिडक्शन हो रहा है, इसलिए हम ऑक्सीडेशन को माइनस में लेते हैं। और एक, एक इलेक्ट्रॉन को गेन करेगा तो इसके ऊपर माइनस वन चार्ज आएगा, और ये ग्रुप्स के शक्ल में ऐसा ही होता है oxidation एंड reduction.
अच्छा जी, फिर हमारे पास क्या है, फिर हमारे पास है अलजेब्रिक सम। ये मैंने आपको एक्सप्लेन किया है कि किसी भी पूरे मॉलिक्यूल के ऊपर अलजेब्रिक सम जीरो के बराबर होते हैं, और ये इसलिए क्योंकि इलेक्ट्रॉन जो है वो इक्वली शेयर हो जाते हैं। एग्जाम्पल अगेन अगर आप लिखना चाहते हैं तो ये देखिए इसके ऊपर पॉजिटिव वन है और इसके ऊपर माइनस वन है, तो दोनों ने अपने इफेक्ट को कैंसिल किया है, इसलिए ओवरऑल इसके ऊपर जीरो चार्ज होता है। तो अलजेब्रिक सम इसका जीरो के बराबर है, सही है। अच्छा, algebraic sum of oxidation number of all. अच्छा, किसी भी एटम आयन इसके ऊपर जो ऑक्सीडेशन सम होता है वो उसके ऊपर चार्ज के बराबर होता है। जैसे कि अगर आप सल्फेट को देखते हैं, देखिए सल्फेट जो है ये टू एलिमेंट्स है, लेकिन इसके ऊपर माइनस टू चार्ज है, तो इस पूरे सल्फेट का जो Oxidation Number है वो माइनस टू है। ये आपको पता होना चाहिए, ये इस तरह होता है। अच्छा, जब एक एटम ऑक्सीडाइज हो जाता है तो ये एक इंटरेस्टिंग पॉइंट है, पॉइंट नंबर जो भी आपके बुक में है तो उसको लिखो। आ, जो ऑक्सीडेश ऑक्सीडाइज हो जाते हैं कोई एलिमेंट ऑक्सीडाइज, तो इसका क्या होता है, इसका जो चार्ज होता है वो कम हो जाता है, ज़्यादा हो जाता है, प्लस यानी इंक्रीज हो जाता है ऑक्सीडाइज। तो ये क्या कर देते हैं, चार्ज इसके ऊपर, but charge mean positive charge, नहीं है नहीं, आपको पता होना चाहिए। चार्ज क्या हो जाता है, इंक्रीज हो जाते हैं। और रिड्यूस हो गए तो इसके ऊपर जो चार्ज होगा रिड्यूस, तो चार्ज मीन मैं फिर से कह देता हूँ, charge mean, charge mean positive charge, तो ये चार्ज क्या होगा, डिक्रीज हो जाएगा। इंक्रीज और डिक्रीज में आपको पता होना चाहिए। देखिए सिंपल सी है, कोई मुश्किल नहीं है। अगर मैं आपको आयरन की बात करा दूँ, आयरन, तो आयरन ने अगर इलेक्ट्रॉन को लॉस किया तो लेट्स सपोज अगर दो इलेक्ट्रॉन को लॉस किया तो देखो प्लस टू हो गया है, टू इलेक्ट्रॉन को लॉस किया तो प्लस टू हो गया। तो आप मुझे बताएं इसका, इसका जो है वो चार्ज इस पर जीरो है इस वक्त, लेकिन प्लस टू हो गया तो चार्ज इंक्रीज हुआ ना, तो जब इंक्रीज हुआ इलेक्ट्रॉन लॉस हुआ, Oxidation Number इंक्रीज हुआ। अगर इसने इलेक्ट्रॉन को गेन किया, कंसिडर करें यही पॉजिटिव है, इसने एक इलेक्ट्रॉन को गेन किया तो ये पॉजिटिव वन हो गया। अब आप मुझे एक बताएं कि पॉजिटिव वन तो ये टू से कम है ना, तो आप कहेंगे कि इसका जो है वो डिक्रीज हुआ है नंबर। लेकिन सम केसेस में हमारे पास ऐसा हो जाता है कि कभी कभार, अब मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ तो आप कहेंगे कि ये क्या, ये तो गलत बात है। देखिए अगर ये मेरे पास सल्फेट है, कंसिडर करें, अगर इसने अपने इलेक्ट्रॉन को लॉस किया, यानी इसके ऊपर जो टू माइनस टू इलेक्ट्रॉन है ना, वो आया और किसी के साथ इन्होंने रिएक्शन किया, सोडियम के साथ, या बस सोडियम के साथ रिएक्शन कर लेते हैं, सोडियम, तो ये हो गया सोडियम सल्फेट, ठीक है। अब आप मुझे ये बताएंगे कि यहाँ पर माइनस टू है और यहाँ पर इसका जो स्टेट है वो जीरो है, यानी मतलब वो अगर आप इसको देखते हैं तो देखिए माइनस टू से तो ये जीरो पे आ गया, तो इसका तो चार्ज डिक्रीज हुआ। तो ये अब मुझे बताएं कि ये ऑक्सीडाइज हुआ है कि रिड्यूस हुआ है। हमने तो ये पढ़ा है कि जब इंक्रीज होता है चार्ज तो ऑक्सीडाइज होता है, जब डिक्रीज होता है तो वो रिड्यूस होता है। तो इसका तो चार्ज रिड्यूस हुआ यानी कम हुआ ना, तो मैं आपको कहूँगा ये ऑक्सीडाइज हुआ है। आप कहेंगे तो हमने तो यही पढ़ा कि चार्ज कम होगा तो फिर ये रिड्यूस होगा। नहीं, देखिए ये माइनस है और माइनस से जीरो की तरफ आया है, तो इसका ये मतलब है कि ये क्या हुआ है, ये इंक्रीज हुआ है।
क्योंकि अगर एक बंदा माइनस टू रुपये कर्जदार है और एक बंदा कोई रुपये कर्जदार नहीं है तो आपके, आपको क्या लगता है कौन अमीर है? तो आप बोलेंगे कि वो जिसके ऊपर कोई भी कर्ज नहीं है। तो यही है कि माइनस टू charge इसके ऊपर है, ये कर्जदार है, इन्होंने दो इलेक्ट्रॉन लिए हुए हैं। जब वो कर्ज दे दिया तो इसको जीरो हो गया तो ये अमीर हो गया। तो इसलिए इसका charge इंक्रीज हुआ टुवर्ड द पॉजिटिव, और पॉजिटिव की तरफ जब इंक्रीज होता है तो आप उसको <coughs> क्या कहते हैं, oxidation कहते हैं। होप सो आपने ये भी पढ़ लिया। आई होप सो आप लोगों ने ऑक्सीडाइजिंग नंबर को पढ़ लिया है। इंशाल्लाह नेक्स्ट टॉपिक इससे भी बहुत ज़्यादा खूबसूरत है, स्टेप वाइज डिस्कस करेंगे। स्टे कनेक्टेड। अल्लाह हाफिज़।